तो मोस्ट welcome मेरे नए वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Shahrukh Khan को लेकर। जी हाँ दोस्तों, Shahrukh Khan इंडिया का गर्व है। जी हाँ दोस्तों, भारत की पहचान है। और बेसिकली हमें याद है दो साल पहले का वो समय जब SRK की जो फिल्में थी वो अच्छा खासा नहीं चल पा रही थी। दोस्तों बहुत सारी जो मूवी क्रिटिक्स थे उन्होंने भाई Shahrukh Khan को लेकर ये तक कह दिया था कि Shahrukh Khan का जो फिल्मी करियर भाई एंड हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, दी एंड हो चुका है। अब Shahrukh Khan कोई फिल्में हिट नहीं होंगी, Shahrukh Khan का दी एंड हो चुका है। और बेसिकली उसी समय दोस्तों आर्यन खान उनके जो बेटे थे वो उनके ऊपर झूठा केस लगाया था ड्रग्स केस को लेकर। तो इस प्रकार से तमाम जो मीडिया है, जी हाँ दोस्तों, तमाम जो न्यूज़ पोर्टल है वो SRK को इंसल्ट कर रहे थे, शाहरुख की बेइज्जती कर रहे थे और लगातार उनके खिलाफ भाई नेगेटिविटी फैलाई जा रही थी। ये ने-, नेगेटिविटी चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो, चाहे बेसिकली सोशल मीडिया हो, तमाम चीज़ें उनके प्रति होती दोस्तों नेगेटिविटी दिखाई जा रही थी। बट समय बदला भाई, समय कैसे बदलता आप देखिए, जो दो साल पहले उनकी बुराई कर रहे थे आज भाई उनकी प्रशंसा कर रहे हैं। जैसे ही समय बदला उनकी मूवी धमाल मचाया। आप सभी जानते हैं कि Pathan और Jawan Dunki ने जिस प्रकार धमाल मचाया है, जिस प्रकार कलेक्शन किया है, और एक साल के अंदर उसने उन तीनों ही फिल्मों ने कलेक्शन कर कर जो भाई रिकॉर्ड बना दिया है, उसके बाद अब वही मीडिया लगातार Shahrukh Khan का गुणगान कर रहे हैं। मुकेश अंबानी के न्यूज़ चैनल 18 ने जी हाँ दोस्तों Shahrukh Khan को बुलाया, वहाँ उनका सम्मान किया। यही न्यूज़ एंकर थे दोस्तों दो साल पहले Shahrukh Khan को लेकर नेगेटिविटी फैला रहे थे, लेकिन आज यही न्यूज़ एंकर आज Shahrukh Khan की प्रशंसा कर रहे हैं, अपने प्लेटफॉर्म पे बुला रहे हैं ताकि उनके चैनल को, उनके न्यूज़ चैनल को एक, एक बज़ मिले कि भाई Shahrukh Khan जैसा इतना बड़ा स्टार उनके चैनल पे आया है, उनके न्यूज़ पोर्टल पे आया है। तो दोस्तों ये होता है समय, समय टाइम is great. आपने देखा होगा कि आज कल तक जो लोग क्रिटिसाइज़ कर रहे थे आज वो कह रहे हैं कि भाई Shahrukh Khan से बड़ा कोई स्टार नहीं है, Shahrukh Khan से बड़ी किसी कोई मूवी नहीं बना सकता। दोस्तों इसे कहते हैं समय बदलना। जब कल SRK के ऊपर उनकी फिल्में नहीं चल रही थी, उनका बेटा लगातार उस केस में पकड़ा गया था, तो लगातार ये लोग नेगेटिविटी फैला रहे थे और ये कह रहे थे कि Shahrukh Khan का तो कोई फिल्म हिट नहीं होगी। लेकिन जैसे ही Pathan और Jawan भाई Dunki हुई, उसके बाद इन लोगों के जो बयान थे, इन लोगों के जो भाई स्टेटमेंट थे पूर्णतः बदल चुके हैं और अब ये कहते हैं कि भाई इससे बड़ा कोई स्टार नहीं है। दोस्तों अब ये लोगों के बयान बदल चुके हैं। मैं आपसे क्लियर कर देना चाहता हूँ, SRK को आज जो अवार्ड दिया गया है News 18 न्यूज़ चैनल की तरफ से, जो award Indian of the year award, जी हाँ दोस्तों इंडियन ऑफ the award दिया गया है। वहाँ पर SRK ने जो कहा है, उन्होंने कहा है कि आप जितने भी लोग आए मेरी मूवीज़ को देखने के लिए आए, उन सभी को मोस्ट welcome किया है, उनका सम्मान किया है। और उन्होंने कहा है कि भी आप सब ने जो मुझे सपोर्ट दिया है उसके लिए thank you बोला है। और मैं आपसे क्लियर कर देना चाहता हूँ, SRK कल भी सुपरस्टार थे दोस्तों, आज भी सुपरस्टार हैं और भाई कल भी सुपरस्टार रहेंगे। उन्होंने अपनी फिल्मों के द्वारा हमेशा लोगों का एंटरटेनमेंट किया है, हमेशा एक नई चीज़ों को दिखाने की कोशिश की है, उनकी फिल्मों के अंदर एक पॉजिटिव मैसेज दिया है। सो दोस्तों वो सुपरस्टार कल भी थे, आज भी हैं और हमेशा रहेंगे। उनकी जो फिल्में हैं वही हमेशा एंटरटेनमेंट करती थी और हमेशा करती रहेंगी। बाकी उनकी तीनों ही फिल्मों को लेकर आप क्या कहेंगे और उन्हें जो News 18 की तरफ से जो अवार्ड दिया गया है Indian of the year award, उसको लेकर आप क्या कहेंगे? और दोस्तों मैं तो कहता हूँ कि उनको भारत रत्न मिलना चाहिए। क्या आप फिर इस बात से सेटिस्फाई हैं? जल्दी लिखिए कमेंट बॉक्स में। फिर मिलते हैं इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन लेकर।